हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है राजकमल। तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे WordPress को कैसे आप अपने localhost पे इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। और उसके साथ ही साथ हम लोग WordPress को localhost पे क्यों इंस्टॉल करेंगे, इसके क्या बेनिफिट है, ये सब भी हम लोग समझने वाले हैं। और WordPress के overview को भी आज हम लोग समझेंगे, WordPress को रियल में देखेंगे कि WordPress कैसा दिखता है और कैसे हम लोग इन फ्यूचर इस पर बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट को बनाने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं सब कुछ शुरू से। तो सबसे पहले WordPress को इंस्टॉल करने से पहले अपने localhost पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा कि आप जो भी कोर्स पढ़ रहे हैं तो आपको अगर यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि सबसे पहले आप एक काम कीजिए कि आप website पे आइए। website पे आने के बाद यहाँ से पढ़ाई करना शुरू कीजिए, तो कि आप तो आपके लिए गाइस ये चीज़ बहुत ही बेहतर होगा और आपको ईजी होगा। क्योंकि अगर कुछ भी चीज़ें, जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे दूंगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में जो भी चीज़ें दूंगा मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में नहीं दूंगा, यहाँ जो website है website के डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और यहाँ पे आपको पीपीटी, नोट्स वगैरह ये सारी चीज़ें मिलेंगी, डाउनलोड फाइल वगैरह का लिंक वगैरह सब कुछ आपको इसी जगह से मिलेगा। ओके, तो गाइस यहाँ पे आप इजी रूप में पढ़ पाएंगे, आपको नोट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, हालांकि यूट्यूब पे सारी सुविधाएं नहीं है, इसलिए मुझे website पे यहाँ पे दिखाना पड़ जा रहा है। चलिए, तो अभी मैं समझता समझाता हूँ आपको कैसे करना क्या है। अच्छा, सबसे पहले कुछ लोगों को नहीं पता हो कि localhost क्या है। localhost का मतलब ये हो गया कि आपका जो सर्वर है, ठीक है, अगर आप इंटरनेट से अगर कनेक्टेड नहीं भी हैं तब पर भी आपका ये जो नेटवर्क है जहाँ पे भी आपका सिस्टम चल रहा है, अपने सिर्फ और सिस्टम आपके सिस्टम पे अपना website को ओपन करना है, तो अपने website को ओपन करना है, localhost हो गया, ठीक है। आपका जो सिस्टम है इसी को localhost बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो गाइस सबसे पहले localhost पर अपने website को बोले तो WordPress को इंस्टॉल करने के लिए दो चीज़ें चाहिए, xampp सर्वर चाहिए और साथ ही साथ चाहिए हमें WordPress की पीएचपी फाइल। ओके, तो हम लोग पहले दोनों को फटाफट इंस्टॉल डाउनलोड कर लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग लिखेंगे xampp, ठीक है, xampp सर्वर हम लोगों ने यहाँ पे xampp लिख देंगे। xampp पर लिखने के बाद डाउनलोड क्लिक करेंगे और हमें यहाँ पे डाउनलोड के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद हम लोग फटाफट WordPress को भी कल लिख लेते हैं, ठीक है, और WordPress यहाँ पे डाउनलोड लिख लेते हैं। हम लोग WordPress डाउनलोड लिख लेंगे तो WordPress download dot O R G हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे चले आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे गाइस आपको डाउनलोड के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। ओके, और आपको मेरे ख्याल से यहाँ पे मिल जाना चाहिए डाउनलोड के लिए ऑप्शन, और यहाँ पे मिल गया। हम लोग यहाँ पे इसे कर लेंगे डाउनलोड। ओके गाइस, तो यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो गया है। अब हम लोगों को यहाँ पे xampp सर्वर इंस्टॉल कर लेना है। xampp पे आप आएंगे तो यहाँ पे वर्जन दिया है कि आपको कौन से पीएचपी का कौन सा वर्जन लेना है, ठीक है। xampp सर्वर में जैसे कि 8.05, 8.005 इसके बीच में लेना है, तो ये वाला कौन सा पीएचपी का वर्जन लेना है, उसमें उस पीएचपी के वर्जन होंगे, ठीक है। तो आप कोई भी ले लीजिए। मैं फिलहाल में यहाँ पे एक सौ छप्पन एम बी का है, मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। अभी गाइस ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा इसको भी, और इन, इन सबको डाउनलोड होने में लगभग एक से दो मिनट लग जाएगा। तो मैं थोड़ा सा वीडियो को यहाँ पे पॉज करूँगा और उसके बाद जैसे ही डाउनलोड हो जाता है तो मैं आपको आता हूँ फिर से स्टार्टिंग से दिखाता हूँ कैसे डाउनलोड, कैसे इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है, कैसे इसको पूरा सेटअप करना है, क्योंकि इसका कॉन्फ़िगरेशन है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन अगर आपने स्किप किया तो फिर मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ समझ में आने वाला है, क्योंकि आपको localhost में एरर बहुत ज़्यादा आता है। गाइस एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा कि localhost में एरर बहुत आता है, इसलिए जो भी मैं चीज़ें बताऊंगा उस चीज़ को कॉन्फ़िगरेशन को पहले ध्यान से देख लीजिएगा, उसके बाद ही आप स्टार्ट कीजिएगा सारे सिस्टम को, ठीक है। तो भी मैं, मैं वीडियो को थोड़ा सा पॉज करते हैं, फिर हम लोग आते हैं। तो अभी यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। अब हम लोग को फटाफट क्या करना है कि पहले हम लोग जैम सर्वर को इंस्टॉल करेंगे। जैम सर्वर के लिए हमें चाहिए होगा, एक मिनट, मैं आपको फटाफट यहाँ पे जैम सर्वर हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। डाउनलोड पे आते हैं और हम लोग यहाँ पे जैम सर्वर पे क्लिक करके इसको हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। ओके गाइस, चलिए ये जैम सर्वर इंस्टॉल होने शुरू हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखिए प्रोसेस ये हो उसका शुरू हो गया है। ओके, अभी हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम लोग करेंगे नेक्स्ट, और बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो फोल्डर है यहाँ पे सी ही है। अगर आप चाहें तो इसका फोल्डर यहाँ से जाके चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग यहाँ पे सी ही रखते हैं, ठीक है, सी पे रखते हैं, सी पे बाय डिफ़ॉल्ट जो इंस्टॉल उसी पे इंस्टॉल करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद ये ठीक है, ये वेबसाइट इसकी खुल गई और यहाँ फिर से नेक्स्ट करते हैं हम लोग, और ये अनपैकिंग होके इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है। और ये इंस्टॉल होने में थोड़ा सा वक्त लेगा, उससे पहले तब तक हम लोग जो WordPress की जो फाइल है इसको चलिए हम लोग ला लेते हैं अपने डेस्कटॉप पे। ओके गाइस, सो मैं अपने डेस्कटॉप पे ला लेता हूँ इसको। सो गाइस इंस्टॉलेशन ये प्रोसेस शुरू हो चुका है और हम लोग इसको अपने डेस्कटॉप पे ला चुके हैं। WordPress की जो फाइल जो हम लोगों ने अभी डाउनलोड किया था यहाँ पे, ठीक है, अभी हम लोगों ने यहाँ पे इसे डाउनलोड किया था, अभी ये हो चुका है इंस्टॉलेशन। इसमें भी थोड़ा सा जस्ट सेकेंड लगेगा, तो चलिए इसको इंस्टॉल होने देते हैं। सो गाइज यहाँ पे हमारा ये फाइनली इंस्टॉल हो चुका है जैम सर्वर। और अब हमने क्या करना है कि हम लोग यहाँ पे finished, do you want to start, हम लोग स्टार्ट करना चाहते हैं इसको, हम लोगों ने इसको स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ से हमें अपाचे सर्वर और माईएसक्यूएल दोनों चीज़ को इंस्टॉल कर अपना स्टार्ट कर देना है उसको। अच्छा, ऐसा क्यों इंस्टॉल स्टार्ट करें हम लोग इसको, क्योंकि अपाचे जो सर्वर से है इसी से हमारा जो सर्वर पे रन करेगा, जो हमारी वेबसाइट रन करने वाली है वो अपाचे सर्वर के माध्यम से रन करने वाली है। और एसक्यूएल माईएसक्यूएल क्यों इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि जो डेटाबेस बनेगा हमारा माईएसक्यूएल में ही डेटाबेस बनने वाला है। ओके ओके तो अब गाइस हम लोग क्या करते हैं कि अब ये WordPress की जो फाइल है इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके आपको ले जाना है जहां पे आपका जैम सर्वर इंस्टॉल किया है, जिस लोकेशन लोकेशन पे आपने इसको इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो अगर गाइस मैंने अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि आपने किसी और लोकेशन, किसी अनदर लोकेशन पे अगर आपने इंस्टॉल करके रखा होगा तो आप उस लोकेशन पे जाएंगे, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पे बताया कि मैंने बाय डिफ़ॉल्ट जैम सी में इंस्टॉल किया था, तो मैं यहाँ पे सी में जाता हूँ और एच टी डॉस पे जाता हूँ और यहाँ पे जाकर मैं कर देता हूँ पेस्ट।
हम लोग यहाँ पे क्या कर देने, WordPress को कर देने वाले हैं पेस्ट, और मैं यहाँ पे करते कर देता हूँ इसको एक्सट्रैक्ट, इस फाइल को कर देते हैं हम लोग एक्सट्रैक्ट। ओके, और एक्सट्रैक्ट करने के बाद हम लोग इसको फिर से ओपन करके देखते हैं। यहाँ इसके अंदर एक WordPress और है, तो हम लोग इसको कॉपी करके पहले इसको बाहर निकालते हैं। ओके गाइस, हम लोग सॉरी इसको कट ही कर लेते हैं, एक हम लोग क्या दिक्कत है, चलिए हम लोग कट करके इसको कर देते हैं बाहर। ओके, अब बाहर हो गया। अब यार गाइस इसको हम लोग कहते हैं डिलीट, इसकी हमें जरूरत नहीं है। अब बात रही WordPress की, तो ये जो WordPress है गाइस इसे हम लोग करते हैं रीनेम। गाइस अब यहाँ पे समझने वाली बात है, क्योंकि गाइस ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझिएगा थोड़ा ध्यान से। अब यहाँ पे हमें प्रोजेक्ट जिस नाम से, मतलब जिस नाम से हमें अपने वेबसाइट को बनाना है उस प्रोजेक्ट का यहाँ पे नाम लिख लीजिए, ठीक है। आपका प्रोजेक्ट क्या नाम देना चाहते हैं, जैसे मैं अपने प्रोजेक्ट का नाम देता हूँ KAMALDNP, ठीक है। KAMALDNP मैंने यहाँ पे दे दिया। अपने प्रोजेक्ट का नाम मैंने क्या दिया है, KAMALDNP। ओके गाइस, यहाँ पे मैंने KAMALDNP नाम से ये अपना प्रोजेक्ट बना लिया और यहाँ पे मैंने इंटर कर दिया। गाइस अब आप जितनी बार जितने भी प्रोजेक्ट, हर बार अगर एक नई वेबसाइट बनाएंगे तो हर बार एक नया फोल्डर बनाएंगे, हर बार एक नया प्रोजेक्ट तैयार करेंगे, तो मतलब हर बार इस तरह का एक अलग अलग फोल्डर आप बनाते जाएंगे। लेकिन ये कब होगा, हर एक बार जब भी आप एक नई वेबसाइट, एक, जब एक नया प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं तब, तब के लिए, ठीक है। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखेंगे। ओके, अब गाइस इसको ओपन करके देख लीजिए, कुछ इस तरह से ये होता है। ओके ठीक है, अब ये डन है। ओके, अब गाइस इससे आती है कॉन्फ़िगरेशन करने की बात, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अपने जाएंगे यहाँ पे और अपना जो ब्राउजर है ब्राउजर को ओपन करते हैं और यहाँ पे हम लोग लिखते हैं localhost, ठीक है। हम लोग यहाँ पे localhost लिख लेते हैं। हम लोग यहाँ पे localhost लिखा। localhost लिखने के बाद अब हमें यहाँ पे जाना है PHP my admin, ठीक है। PHP my admin पे हम लोग ले आके सर्च कराते हैं, PHP my admin पे हम लोग ले आके सर्च कराते हैं। ओके सो गाइस सॉरी, ये यहाँ पे शायद गूगल सर्च ले लिया था इसने, और हम लोग यहाँ पे करते हैं इसको पेस्ट और यहाँ पे डन। ओके सो गाइस अभी यहाँ पे देखिए ये हम लोगों ने PHP my admin पे आ गए और अब हमें यहाँ पे एक डेटाबेस क्रिएट करनी है। कॉन्फ़िगरेशन का ये तरीका याद रखिएगा, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन हर बार जितनी बार भी आप एक नई प्रोजेक्ट या नया वेबसाइट बनाएंगे तो हर बार ये सारे प्रोसेस, सारे कॉन्फ़िगरेशन आपको करने ही करने हैं। हर बार ये प्रोसेस से होकर गुजरना है जितनी बार भी आप एक नई वेबसाइट को क्रिएट करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले डेटाबेस में जाएंगे और एक नया डेटाबेस क्रिएट करेंगे। ओके, इस बात का हमेशा ख्याल रखेंगे। डेटाबेस करेंगे, डेटाबेस किस नाम से क्रिएट करेंगे आप किसी भी नाम से कर लीजिए, लेकिन फिलहाल में मैं यहाँ पे KAMALDNP नाम से डेटाबेस को क्रिएट करता हूँ। ओके, अब मैं यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दूंगा और ये सिंपली क्रिएट हो जाएगा। ओके, अब गाइस ये हमारा जो डेटाबेस है ये हमारा क्रिएट हो चुका है। अब हमें किसी और भी डेटाबेस की जरूरत नहीं है। अब हम लोग अपने जो WordPress है उसको कॉन्फ़िगरेशन के लिए स्टार्ट ऑप्शन पे आगे बढ़ते हैं। फिर गाइस यहाँ पे क्या है, localhost हम लोग जाते हैं और localhost को फिर से हम लोग यहाँ पे, ओके गाइस एक मिनट, ओके, या हम लोग यहाँ पे रन कर लेते हैं। ओके, पहले इसको हम लोगों ने हटाया नहीं सर, इसको हटा के फिर यार डेटाबेस डैशबोर्ड पे आ चुके हैं हम लोग। अब गाइस इसके आगे हम लोगों ने इसके आगे हम लोग लगाएंगे स्लैश, ठीक है, localhost लिख के स्लैश लिख के आपने किस फोल्डर में रखा था उस फोल्डर का नाम, ठीक है, आपका जो WordPress है किस फोल्डर में है उस फोल्डर का नाम लिख के यहाँ पे एंटर कर दीजिए। गाइस जिस फोल्डर में आपने लिखा था उस फोल्डर का नाम सही सही लिखिएगा तभी ये ओपन होगा। गाइस यहाँ पे हम लोगों ने KAMALDNP लिखा और यहाँ पे हमने इसी फोल्डर में रखा हुआ था, हम लोग कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पे अब हमसे क्या पूछेगा, कुछ डिटेल्स पूछेगा, जैसे डेटाबेस का नाम, डेटाबेस यूजर नेम, पासवर्ड, ये सब सारी चीज़ें पूछेगा, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पे लेटेस्ट गो पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे डेटाबेस का नाम लिखते हैं। डेटाबेस अभी जस्ट हमने तुरंत जो बनाया था उसी डेटाबेस, उसी में हम लोग ये सारी अपनी जो भी टेबल होगा वही सब इंसर्ट इसी में कराएंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पे लिखते हैं KAMALDNP, ठीक है। KAMALDNP लिखने के बाद हमें यूजर नेम दे देना है। यूजर नेम बाय डिफॉल्ट हमेशा रूट ही रखिए, क्योंकि अगर आप localhost पे रन करा रहे हैं तो रूट ही रखिए, ठीक है। आप और कोई यूजर नेम पासवर्ड मत बनाइए, ओके। और पासवर्ड को हमेशा ब्लैंक रख दीजिए और डेटाबेस जो होस्ट होगा वो localhost ही रखिए। अब यहाँ पे टेबल प्रीफिक्स, अब वैसे यहाँ पे टेबल प्रीफिक्स में क्या है कि आप डब्ल्यूपी हर एक टेबल, क्योंकि जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करते हैं टोटल बारह टेबल यहाँ पे आपके क्रिएट हो जाते हैं ऑटोमेटिक ही, तो हर एक टेबल के आगे के पहले आपका डब्ल्यूपी लग जाएगा। जैसे कि अगर एग्जांपल के लिए मैं बताऊँ तो WP post, WP user, WP page, इस तरह से जितने भी प्रीफिक्स, जितने भी टेबल बनेंगे उस टेबल के पहले डब्ल्यूपी लगा रहेगा, ठीक है। डब्ल्यूपी स्लैश यूजर ने यूजर, डब्ल्यूपी स्लैश पोस्ट, ऐसे करके सारे टेबल्स डिजाइन होंगे, ठीक है, ऑटोमेटिक बन जाएंगे। अब गाइस ये मेरे ख्याल से सब कुछ कंप्लीट है और ये सब कुछ सही है, तो हम लोग यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रन द इंस्टॉलेशन पे क्लिक कर देंगे, ओके। अब गाइस ये इंस्टॉलेशन जैसे प्रोसेस कंफर्म होता है उससे उसके बाद यहाँ पे आती है साइट टाइटल का नाम। जैसे आप अपने साइट का क्या टाइटल देना चाहते हैं, तो मैं KAMALDNP साइट का टाइटल देना चाहता हूँ, यूजर नेम एडमिन देना चाहता हूँ और जो पासवर्ड है मैं पासवर्ड को भी एडमिन ही कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे पासवर्ड को भी यहाँ पे एडमिन ही कर देता हूँ, ओके। और यहाँ पे confirm use of weak password, मैं यहाँ पे कंफर्म वीक पासवर्ड में क्लिक करके और मैं यहाँ पे कोई भी एक जीमेल आईडी ऐसे ही दे देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे सर्च, सर्च इंजन विजिबिलिटी, अब गाइस इस चीज़ का हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपने इस पर क्लिक कर दिया तो इसका मतलब ये होगा कि गूगल आपकी वेबसाइट को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, गूगल आपकी वेबसाइट को सर्च नहीं करेगा, ठीक है। गूगल का जो रोबोट होता है वो आपकी वेबसाइट को सर्च रियलिटी में नहीं लाएगा, नहीं लाएगा सर्च में। इसका मतलब ये होगा कि आपकी जो वेबसाइट है आप प्राइवेटली उसको यूज करना चाहते हैं और ये वेबसाइट केवल केवल प्राइवेटली बनाई गई है, ओके। तो अभी हम लोग यहाँ पे इस पर क्लिक नहीं करेंगे और install WordPress पे क्लिक कर देंगे, ओके।
और जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे ये हमारा इंस्टॉलेशन हो गया कंप्लीट। सो गाइस, हम लोग यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद अब हमें अपनी वेबसाइट को ओपन करने के लिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आपको अपनी वेबसाइट को ओपन करने के लिए यहाँ पे लॉगिन पे localhost पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे कर दीजिए पेस्ट। ये देखिए आपका वेबसाइट कुछ इस तरह से दिखना शुरू हो गया। ओके, अभी गाइस ये WordPress की जो वेबसाइट है ये कुछ इस तरह से दिखना शुरू हो गया। अब हम लोग सीखेंगे कि कैसे अपने WordPress में लॉगिन करना। तो यहाँ पे लॉगिन पे सीधे क्लिक कर दीजिए, या तो आप इसके अलावा और भी कुछ कर सकते हैं कि अपनी वेबसाइट जो है आपकी वेबसाइट पे लिखिए, यहाँ पे स्लैश दीजिए, फिर यहाँ पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे लिख लीजिए डब्ल्यू पी डैश एडमिन। ठीक है, डब्ल्यू पी डैश एडमिन लिखने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे एंटर करेंगे आपको यहाँ पे मिल जाएगा, खुल जाएगा कुछ इस तरह से ऑप्शन। ठीक है, आप यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल सकते हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने अपना यूजर नेम पासवर्ड क्या डाला था, हम लोगों ने अपना यूजर नेम एडमिन डाला था। ठीक है, एडमिन लिखते हैं और यहाँ पे हम लोग भी देते हैं एडमिन। ओके, अब हम लोग यहाँ पे एडमिन भी देते हैं। एडमिन देने के बाद हम लोग यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर दिया। ओके गाइस, सो अब हमारा ये सक्सेसफुली WordPress इंस्टॉल हो चुका है। ओके गाइस, चलिए अब मेरे ख्याल से WordPress इंस्टॉल होने के बाद अब हम लोग इसको समझ लेते हैं कि क्या-क्या इसमें ऑप्शंस है, क्या-क्या ऑप्शन का मतलब है, क्योंकि आज के इस लेसन में बस हम लोग इसके इंस्टॉलेशन और हर एक ऑप्शन का क्या-क्या मतलब है, कैसे कहाँ से कोई चीज़ें इंस्टॉल होती है, वो सब चीज़ें समझेंगे। क्योंकि इसके जस्ट नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पोस्ट, पेज और थीम को कैसे इंस्टॉल करके कैसे उसको एडिट करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन, ये सारी चीज़ें समझने वाले हैं। तो गाइस चलिए सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि जैसे पोस्ट हो गया, यहाँ पे हर एक पार्ट का मतलब क्या है। देखिए जैसे अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अबाउट WordPress, WordPress के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। फिर WordPress ओ आर जी पे वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे आप, यहाँ पे जाएंगे डॉक्यूमेंटेशन, मतलब कि WordPress वेबसाइट के डॉक्यूमेंटेशन का मतलब होता है यही गाइस कि हर एक आप जो ये WordPress की वेबसाइट है कैसे इसमें प्लगइन्स, कैसे आप इसमें थीम, कैसे आप इसमें पोस्ट, कैसे आप इसमें पेज, मीडिया, सब कैसे इंक्लूड कर सकते हैं, कैसे पूरी वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, कुछ इस तरह का डॉक्यूमेंटेशन आपको यहाँ पे मिलेगा। ओके, डॉक्यूमेंटेशन आपको ये सारी चीज़ें बताई जाएंगी। फिर है सपोर्ट, आप वेबसाइट पे जाके डब्ल्यू WordPress डॉट ओ आर जी की वेबसाइट पे जाके वहाँ से सपोर्ट हेल्प ले सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं अपना। ठीक है, ओके, अब यहाँ पे विजिट का ऑप्शन है। ठीक है, आप अपनी साइट पे यहाँ पे ही क्लिक करके आप चाहें तो विजिट कर सकते हैं और आपकी वेबसाइट किस तरह से दिखती है आपको ये पता चल जाएगा। ओके, सो गाइस उसके बाद आता है WordPress डैशबोर्ड और होम अपडेट्स। ठीक है, सबसे पहले WordPress में डैशबोर्ड का जो पेज है इसमें आता है होम। होम में क्या होता है कि इसमें हर एक चीज आपके जैसे कि कुछ भी चीजें होंगी, जैसे आप अगर अपना फर्स्ट ब्लॉग लिखना चाहते हैं तो क्या क्या चीजें यहाँ पे स्क्रीन पे शो होनी चाहिए, ये चीज आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। यहाँ पे जब जाएंगे तो स्क्रीन ऑप्शन पे चले जाते हैं, तो यहाँ पे क्या क्या चीजें आपको चाहिए होगी वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे आप शो करा सकते हैं। ओके गाइस, आपको क्या क्या चाहिए, क्या क्या शो करनी चाहिए, क्या क्या नहीं शो करना चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं। ये डैशबोर्ड आपका इसीलिए दिया जाता है ताकि बहुत सारी जो चीज़ें, जो प्लगइन्स वगैरह की जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे आपको एक ही बार में आपने अपने डैशबोर्ड पे आपने पूरा मॉनिटर कर लिया कि हमारे मेरे वेबसाइट में क्या क्या मेन मेन चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। अगर इसमें कोई गड़बड़ी होती है तो होम पेज पे ही आपका ये डैशबोर्ड पे यहाँ पे शो हो जाता है, और अगर नहीं तो कभी-कभी बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स हैं जो कि यहाँ पे बगल में आपको जो यहाँ पे आप जैसे बगल में जितने सारे प्लगइन्स हैं इसको आप इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे क्या क्या प्रॉब्लम है इसमें। ओके, चलिए, अच्छा ये मेरे ख्याल से डैशबोर्ड आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और यहाँ से अब भी मैंने आपको बताया कि आप इस चीज़ को यहाँ से हटा भी सकते हैं जिसको भी चाहें, ठीक है। अच्छा, अब ये चीज़ हो गई। अब यहाँ से गाइस अभी आप चाहें तो इसको इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने मन मुताबिक इसको सेटअप भी कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको मन मुताबिक अपने जहाँ चाहे वहाँ पे लगा सकते हैं। ओके, अच्छा ये चीज़ क्लियर होगी। अब आते हैं अपडेट्स की बात। गाइस आपके प्लगइन्स की या तो फिर आपके थीम की, ठीक है, प्लगइन या थीम की कुछ भी चीज़ें होंगी, कोई भी अपडेट आएगा तो यहाँ पे शो करेगा। ओके, यहाँ तक कि आपके WordPress का भी कोई अपडेट आता है तो यहाँ पे शो होगा वो, ठीक है। और WordPress के अपडेट का मतलब हो गया कि हर एक बार कुछ नए फीचर्स जरूर इंक्लूड होंगे। अब बात करते हैं पोस्ट की। यहाँ पे पोस्ट में क्या ऑप्शन मिल जाता है कि पोस्ट से जहां से आप ब्लॉग लिखते हैं, हर एक बार पोस्ट लिखने के पोस्ट का ऑप्शन का मतलब ही है कि यहाँ पे हर एक बार एक नया पोस्ट लिखना। तो पोस्ट यानी बोले तो ब्लॉग कहाँ से बनता है, ब्लॉग के लिए जो पोस्ट हम लोग पोस्ट करते हैं वो ये पोस्ट वाला ऑप्शन ही है। इसके बारे में हम लोग बाकायदे समझने वाले हैं कैसे पोस्ट बनाते हैं। तो जो पोस्ट बनाना शुरू करेंगे तो वहां पे आपको सारी चीजें खुद ही समझ में आ जाएंगी। ओके, अब बात करते हैं मीडिया के। मीडिया में क्या होता है कि आपकी जो भी पिक्चर, फोटो, जो भी चीजें सब कुछ इंक्लूड करानी, कुछ भी करानी हो, लाइब्रेरी वगैरह जो भी कुछ कराना ना, फोटो, वीडियो, ठीक है, H T M L, C S S, Java की कोई फाइल, कोई जी फाइल है उसको आप यहाँ पे इंक्लूड करना चाहते हैं, इसमें इंसर्ट करना चाहते हो, तो सारी, सारा का सारा कुछ गाइस यहाँ मीडिया से ही होता है। उसके बाद आता है पेज पे। अब इस पेज में क्या होता है ना कि आप जो भी पेज देखेंगे ना, जैसे अभी ये चीज क्या है, एक मान लीजिए एक पेज है, ठीक है। अभी आप जो भी पेज देखते हैं, जैसे कि अभी यहाँ पे भी आप देखेंगे तो ये देखिए गाइस, ये अभी आप मैंने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया तो रजिस्ट्रेशन पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन ट्रेनिंग, तो गाइस ये सब एक पेज है। और गाइस ये जो अभी आप देख रहे हैं जहाँ पे कोर्स पूरा खुला है आपका, ये कोर्स भी एक तरह का पेज है, ठीक है। तो हम लोग इस तरह का पेज कैसे बनाएंगे, ठीक है, पेज वगैरह जो बनाने वाला काम है ये पेज में होता है। फिर आता है कमेंट में। अगर कोई भी हमारे ब्लॉग पे कोई कमेंट करता है तो वो सारे कमेंट यहाँ पे दिखाई देंगे। ओके, अब फिर इसमें क्या होता है कि यहाँ पे थीम हुआ, कस्टमाइजेशन हुआ, ठीक है। अभी वेबसाइट को आप कस्टमाइज करना चाहते हैं कि जैसे उसमें लोगो हो गया, उसमें हेडर हो गया, ये सारी चीज़ों को जो कस्टमाइजेशन होता है ये गाइस यहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली छोटे मोटे जितने भी कस्टमाइजेशन होते हैं वो सारे कुछ होते हैं, ठीक है। आगे चल के मैं गाइस आगे चल के मैं खुद ही आपको बताने वाला हूँ कैसे आप कोई भी थीम में कैसे कस्टमाइजेशन करने वाले हैं, तो इसके बारे में और भी डिटेल्स हम लोग समझते चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे विडगेट है, विडगेट्स में क्या होता है कि आपको जैसे गाइस अभी आप यहाँ पे हो ना, अभी आप यहाँ पे देखना, अभी गाइस यहाँ पे लिखा है पावर्ड बाय, ठीक है, यहाँ पे KAMALDNP लिख दिया गया है, ठीक है, और उसके बाद फिर यहाँ पे होम हो गया, अबाउट हो गया, तो ये सब सारी चीजें आती कैसे हैं, ये कहाँ से आ रही हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें, उसके लिए क्या है ना कि यहाँ पे जो आपका अभी अभी आप जिसका जो है ना कस्टमर जो विडगेट्स है ये उसी जगह से आती हैं, ठीक है। हमें कुछ भी लगाना फुटर में तो वहाँ से हम लोग लगा सकते हैं, टॉप बार में कुछ लगाना है तो वो सारे ऑप्शन वहाँ पे शो होते हैं। लेकिन ये हर थीम के अनुसार होता है कि कौन सी थीम विडगेट में क्या क्या ऑप्शन दे रही है, ये हर थीम के अपने अलग अलग तरीके होते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है अपीयरेंस में और भी देखेंगे तो आपका है मेन्यू का ऑप्शन, ठीक है। इस मेनू में क्या होता है कि जैसे अगर आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे आपको होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट, इस सब ये सब सारी चीजें दिखती हैं, ठीक है। ये सब सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो गाइस ये जो ऑप्शन दिख रहे हैं आपको ना, ये आपके मेनू से ही आते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे कोई भी मेनू क्रिएट नहीं है तो हम लोग यहाँ पे चाहें तो एक मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग अभी नेक्स्ट वीडियो में क्रिएट करेंगे, मैं बताऊंगा, इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। उसके बाद आता है बैकग्राउंड पे। बैकग्राउंड पे जाने के बाद आप अपने जो ये आपकी इमेज वगैरह देख रहे हैं, जो अभी आपको इस तरह का कलर दिख रहा है, इसको आप चेंज करके अपने से कोई भी बैकग्राउंड दे सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो बैकग्राउंड का कलर वगैरह कुछ भी चेंज करके उसको सही कर सकते हैं, ठीक है, अपने मन मुताबिक, ओके। फिर क्या है गाइस, थीम एडिटर, आप चाहें तो अपने थीम को एडिट भी कर सकते हैं। इसमें जो भी चीजें हैं, ठीक है, इसमें अगर पीएचपी वगैरह आपको आती है लैंग्वेज, ठीक है, पीएचपी आती है तो आप इसमें कुछ भी चेंज अपने मन मुताबिक चेंज कर सकते हैं। गाइस चेंज करने की जरूरत पड़ जाती है, कभी-कभी बहुत सारे ऐसे थीम होते हैं जहाँ पे आपको चेंज करने का ऑप्शन दिया जाता है और आपको चेंज करना पड़ जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है थीम का। गाइस ये थीम क्या होता है, सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि थीम देखिए, थीम किसी भी WordPress का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है। जैसे कि जो थीम है ना गाइस, थीम से क्या होता है कि थीम से अभी गाइस अभी आपको ये जो वेबसाइट देख रही है बहुत ही सिंपल दिख रही है, ठीक है। अभी मैं थीम से इसमें बहुत कर सकता हूँ कि फोटो वगैरह कुछ हद तक कुछ निश्चित चीजें यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, बना सकता हूँ, ठीक है। लेकिन गाइस जब बात पड़ जाती है कि इसको और अट्रैक्टिव लुक देने का और बोले तो इसमें डिजाइनिंग करने की जब बात आती है तो ये सारे काम होते हैं थीम से, सॉरी प्लगइन से। ये विदाउट प्लगइन आप कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, ओके। यहाँ पे प्लगइन एडिटर भी है, आप हर एक प्लगइन को चाहे तो एडिट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आ जाता है यूजर, आप वो सारी यूजर्स की यहाँ पे लिस्ट आपको दिख जाएगी। आप यहाँ पे चाहें तो यूजर के नया यूजर ऐड कर सकते हैं, प्रोफाइल ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टूल का ऑप्शन, टूल में गाइस क्या मिल जाता है ना आपको, यहाँ पे अवेलेबल जो भी टूल होते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, जो आपकी जो सारी जो डेटा है इसको इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोग अभी बारी बारी जानेंगे, आप बिल्कुल भी निश्चिंत रहिएगा, ठीक है। यहाँ पे सेटिंग में, सेटिंग में भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें जनरल है, राइटिंग है, ठीक है। और इन सब के एक बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग हमें अब किसी भी वेबसाइट को जब बनाना शुरू करते हैं तो हमें एक नॉर्मल सी, जब भी आप कभी भी WordPress पे जब स्टार्ट करिए अपने WordPress वेबसाइट को बनाना, तो आपको कुछ नॉर्मल सेटिंग होती है जो कॉन्फ़िगरेशन करनी ही पड़ती है WordPress पे। तो वो सब सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे, लेकिन इस वीडियो में नहीं, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ये सब सारी चीज़ें जानेंगे, ओके। सो मेरे ख्याल से मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और प्रॉपर फिर हम लोग वहाँ पे ये सब कुछ समझेंगे, सब कुछ जानने वाले हैं। सो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज, जय हिंद, जय भारत।